Hello friend, welcome back to my YouTube channel. Friends, इस वीडियो के माध्यम से जो अभी संडे के टीईटी का जो पेपर हुआ था उसका मैं सॉल्वेट पेपर बताऊंगा फ्रेंड्स इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं सूची ए और सामाजिक विज्ञान के क्वेश्चन देखते हैं। सूची ए और सूची दो को मिलान कीजिए। तो सूची और ए और सूची दो को मिलान करते हैं। तो सलबाई की संधि, तो सलबाई की संधि कब हुई थी फ्रेंड? तो सलबाई की संधि सत्रह सौ बयासी ईस्वी में हुई थी। ये मराठा कालीन से संबंधित है। बेसिन की संधि अठारह सौ दो ईस्वी में हुई थी। सूरजी अर्जुन गांव की संधि अजन गांव है, ये अर्जुन गांव है एक्चुअली में, ये अठारह सौ तीन ईस्वी में हुई थी। और राजपूत राजघात की संधि जो अठारह सौ चार से अठारह सौ पाँच ईस्वी के बीच में हुई थी। ये चार मैंने इसलिए इंक्लूड कर दिया क्योंकि लूसेंट के बुक में चार दिया है, इसलिए मैंने चार पाँच दोनों इंक्लूड कर दिया है। इसका सोर्स बता देता हूँ फ्रेंड्स, मैं लूसेंट की बुक है और मराठा साम्राज्य में आप जाके देख सकते हैं, वहाँ लूसेंट की बुक में दिया गया है। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारतीयों भारतीय भारतीय राज्य के लिए सहायक संघ की नीति अपनाई थी? तो किसने? वेलेजली ने सहायक संघ की नीति को अपनाई थी। वेलेजली ने किसने सहायक संघ की नीति को अपनाई थी? इसमें भी आप लूसेंट के जो गवर्नर जनरल का पोजीशन है उसमें जाके देख सकते हैं, उसमें यही आंसर बताया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। इसमें भी सूचा सूची ए और सूची दो को मिलान करना है। तो इसमें मैं बता देता हूँ, बहादुर शाह जफर बख्त खां का क्या होगा? दिल्ली में होगा। ये दोनों क्या कहते हैं? दिल्ली का नेतृत्व किए थे। नाना साहब जो है कानपुर का नेतृत्व किए थे। कुंवर सिंह जो है आरा का नेतृत्व किए थे। और अहमदुल्ला शाह जो है लखनऊ का नेतृत्व किए थे। अहमदुल्ला शाह लखनऊ का नेतृत्व किए थे। तो इसका आंसर ये होगा। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसका सोर्स जो है दो ठो बुक से मैं मिला के बताया हूँ। एक तो इतिहास का आप क्या बोलते हैं घटना चक्र वृत्तांत देख लीजिए, उसमें कुंवर सिंह के बारे में दिए गया आरा, और बाकी लूसेंट के बारे में देख लीजिए, लूसेंट में पूरा दिया है। ठीक है, और ये भी बता देता हूँ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है ना, वहां से ये क्वेश्चन को लिया गया है। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अठारह सौ सत्तावन के बाद निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, कौन सी घटना असत्य हुई थी ये बता देता हूँ। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात भारत में ब्रिटिश काउंट की सत्ता स्थापित की गई थी तथा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भंग कर दिया था। ये क्या है? ये बिल्कुल सही है। बाद में क्या कर दिया था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भंग कर दिया गया था फ्रेंड्स। ठीक है, अब उसके बाद में अठारह सौ सत्तावन के पश्चात महारानी का घोषणा पत्र जारी हुआ था, ये भी बिल्कुल सही है, है ना। अठारह सौ अट्ठावन में उनका घोषणा पत्र जारी हुआ था और अठारह सौ सत्तावन के पश्चात भारतीय राज्यों की सेनाएं समाप्त की गई थी, तो ये भी क्या है, बिल्कुल सही है। तो इसमें गलत कौन सा हो गया फ्रेंड्स? ये तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात भारतीय सेना में सिख, पड़न और गोरखाओं की भर्ती नहीं की गई, तो ये गलत है क्योंकि यह गोरखाओं की भर्ती की गई है फ्रेंड्स। तो मैं आपको बता दूं, आप लूसेंट के बुक में जाके देखोगे अठारह सौ सत्तावन की पोजीशन में तो स्पष्ट उल्लेख है, नए वाले एडिशन में दिया फ्रेंड्स, पुराने वाले एडिशन में नहीं दिया, मैं पहले से बता दे रहा हूँ आपको। वह स्पष्ट उल्लेख है कि सिख जो है गोरखाओं और पड़न, ये पड़न नहीं है एक दोस्त, ये पठान है। ठीक है, तो चलिए अब उसमें पठान दिया है फ्रेंड्स, यहाँ पड़न दे दिया है वो, तो इनका क्या किया गया था, भर्ती की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो बंदी प्रत्यक्षीकरण देखते हैं, परमादेश। तो देखिए परमादेश में क्या है, हमें आदेश देते हैं। परमादेश में क्या है, हमें आदेश देते हैं। ठीक है, उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ उसके बाद परमादेश में हमें आदेश देते हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण में क्या है, हमें शरीर चाहिए, बंदी प्रत्यक्षीकरण में हमें शरीर चाहिए। अधिकार पुच्छा में क्या है, किस अधिकार से दिया गया है ये बताते हैं कि किस अधिकार से तुकान किया गया है ये। और उत्प्रेषण में पूर्णता सूचित कीजिए, उत्प्रेषण में क्या है, पूर्णता सूचित कीजिए। तो इसका मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड, <clears throat> इसका सोर्स मैं आपको बता देता हूँ कौन से बुक से है इसका सोर्स। तो इसका जो लक्ष्मीकांत की बुक को आप देखेंगे, लक्ष्मीकांत की या फिर लूसेंट, दोनों में दे दिया है, इसमें जाके आप देख लीजिएगा, वो आपसे आ, मिल जाएगा। मैं बुक का सोर्स भी बता रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि कई जन क्या है, आ, किसी को कई जन को पता नहीं रहता, अपना सही आंसर कर देते हैं, उसके बाद बोलते हैं सर आप गलत बताए, सर गलत बताए। तो आप जाके चेक कर लीजिएगा अगर मैं गलत बताया तो, ठीक है। सामाजिक अध्ययन के लिए शिक्षक को बल देना चाहिए, तो सामाजिक मुद्दों के प्रति चिंतन की शक्ति के विकास के लिए, इसको मैं नेट से खोजा हूँ फ्रेंड, क्या है, इसको नेट से खोजा हूँ, ठीक है। इसमें विकीपीडिया सोर्स है, मैं आपको पहले बता देता हूँ विकीपीडिया क्या है, सोर्स है, ठीक है। कौन सा सोर्स है, विकीपीडिया सोर्स है। अब प्रोजेक्ट विधि का प्रतिपादन किसने किया था, तो प्रोजेक्ट विधि का प्रतिपादन जो है किलपैट्रिक ने किया था। प्रोजेक्ट विधि का प्रतिपादन किसने किया है, किलपैट्रिक ने प्रोजेक्ट विधि का प्रतिपादन किया है। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन से प्रोजेक्ट विधि का नियम नहीं है। तो कौन सा प्रोजेक्ट विधि का नियम नहीं है ये पूछा है फ्रेंड, तो इसका आंसर हमको नहीं मिला है। अगर आपको मिला होगा तो आप बता दीजिएगा। इसमें एक ही आंसर मिला था कि उद्देश्य का नियम, उद्देश्य का नियम जो है प्रोजेक्ट विधि का क्या है, है करके, बाकी का नहीं मिला है। आप देख के हमें बता दीजिएगा, इसका आंसर हमें नहीं पता, आप कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। अब आते अपन अगले क्वेश्चन पे। सामाजिक अध्ययन में कौन से क्षेत्र में प्रोजेक्ट आधारित सीखना हो सकता है? कौन से क्षेत्र में प्रोजेक्ट आधारित सीखना हो सकता है? तो अर्थशास्त्र में हो सकता है, नागरिक शास्त्र में हो सकता है और इतिहास में। तो उपरोक्त सभी में हो सकता है फ्रेंड्स। आपको बता दूं, इसका सोर्स भी मैं आपको बता रहा हूं कि इसका सोर्स कौन सा है। तो इसका सोर्स है विकीपीडिया। इसका सोर्स कौन सा है? विकीपीडिया। इससे पहले भी मैंने ये वाले क्वेश्चन को नहीं देखा था, पर देख लेते हैं कि क्या है प्रोजेक्ट आधारित सीखना भारतीय विद्यार्थियों में विकसित करता है। तो किसमें विकसित करता है? तो आलोचनात्मक सोच, सहयोग और सृजनात्मक, तो उपरोक्त सभी में विकसित करता है। इसका भी सोर्स विकीपीडिया फ्रेंड्स, आप जाके विकीपीडिया में सर्च कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हो गए। अब देखते हैं अपन, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था उत्तरदायी सरकार कहलाती। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था उत्तरदायी सरकार कहलाती है क्योंकि वो क्या है, लोकतंत्रात्मक व्यवस्था। क्या है? लोकतंत्रात्मक व्यवस्था है। आप इसमें बहुत जन को बहुत कंफ्यूज होगा, कई जन संसदीय बोल देंगे, कई जन संगठनात्मक बोल देंगे। तो मैं आपको बता दूं, लोकतंत्र का स्पष्ट रूप से उल्लेख होता है, लोकतंत्र का स्पष्ट रूप से उल्लेख होता है कि क्या है, लोक जनता का जनता के लिए है ना, जनता के द्वारा। तो इसीलिए क्या होगा, लोकतंत्र आएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन संविधान के क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स, मेरे को बहुत ही मुश्किल से आ, मैंने बहुत बुक खोजने के बाद आंसर मिला है। तो एक अधिकार अधिकार मूल अधिकार कब कहलाता है? तो एक अधिकार मूल अधिकार तब कहलाएगा फ्रेंड जब यह संविधान में मूल अधिकार के रूप में लिखा गया हो। क्या है? जब यह संविधान में मूल अधिकार के रूप में लिखा गया हो या न्यायपालिका द्वारा संरक्षित हो और इसे संविधान संशोधन पद्धति में संशोधित किया जा सके। तो ये तीनों आंसर आएगा इसका। ये पहला वाला नहीं आएगा फ्रेंड्स, याद रखना, पहला वाला नहीं आएगा। बहुत जन कंफ्यूज होंगे, मैं बहुत अच्छी तरीके से इस को पढ़ने के बाद बता रहा हूँ इसका आंसर को, ठीक है। एक चीज़ और बता दूँ फ्रेंड्स, पेपर का लेवल थोड़ा हार्ड था। क्यों हार्ड था? क्योंकि इसमें माइनस मार्किंग नहीं थी। तो मैं आपको बता देता हूँ इसी के तरह के क्वेश्चन क्या है, हार्ड क्वेश्चन को कई बार रिपीट करता है। तो आप जो पेपर नहीं दिला है वो भी इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन लोग क्या करते हैं, बार बार रिपीट करता है, ठीक है। अब आते हैं पर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सर्वोच्च न्यायालय संविधान की सर्वोच्चता को कैसे संरक्षित करता है? तो ये विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से। कैसे संरक्षित करता है? ये विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से। इसका भी सोर्स कौन सा है फ्रेंड्स? विकीपीडिया। कौन सा? विकीपीडिया। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, राज्यसभा के उपसभापति को पदच्युत करने के विषय में क्या सही है? तो राज्यसभा के उपसभापति को पदच्युत करने के विषय में सही है फ्रेंड्स, ऐसे संकल्प को प्रस्तावित करने के लिए चौदह दिन पूर्व सूचना देना चाहिए। अभी हाल ही में विवाद चला था कि उसी से रिलेटेड क्या कर दिया गया, ये क्वेश्चन को दे दिया गया था। तो ऐसे संकल्प को प्रस्ता-, प्रस्तावित करने के लिए चौदह दिन पूर्व सूचना आवश्यक है और ऐसे संकल्प संसद के सदन के क्या है, तत्कालिक सम-, समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित होना चाहिए। क्या है? ऐसे संकल्प संसद के तत्कालिक समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित होना चाहिए। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, सही क्या है बताना है फ्रेंड्स। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन दिया था कि वित्त विधेयक, और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, बता रहा हूँ फ्रेंड मैं, अभी हाल ही में जो सहायक संपरीक्षा का क्वेश्चन आया था वो इसी से रिलेटेड दिया था वित्त विभाग से। तो चलिए देखते हैं, वित्त विधेयक लो, केवल लोकसभा में प्रस्तावित किया जा सकता है, ये बिल्कुल गलत है फ्रेंड्स। वित्त विधेयक क्या है, लोकसभा में प्रस्तावित किया जा सकता है और राज्यसभा में भी, दोनों में प्रस्तावित किया जा सकता है और राज्यसभा जो है वित्त विधेयक को रोक सकती है। इसका सोर्स बता रहा हूँ, लक्ष्मीकांत की बुक को पढ़ लीजिएगा, हालांकि आपको बहुत लेट में मिलेगा, लेकिन उस बुक में स्पष्ट रूप से इसका उल्लेख किया गया है, ठीक है। और एक बात बता दूँ, यहाँ वित्त विधेयक पूछा है, धन विधेयक नहीं पूछा है, तो याद रखिएगा। आप क्या बोलते हैं, धन विधेयक पूछता तो उसको लोकसभा में प्रस्तुत कर सकते थे, राज्यसभा में उसको कोई पावर नहीं था, लेकिन यहाँ वित्त विधेयक पूछा है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। The history of human marriage नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो यह लिखी थी वेस्टरमार्क ने 1921 में। किसने? वेस्टरमार्क ने 1921 इसमें। इसका सोर्स है गूगल, विकीपीडिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, सिंधु सिंधु सभ्यता के दो स्थान जो चावल के काश्त के लिए जाने जाते हैं सबसे प्राचीन है, तो कौन से? ये कोल्डी हवा जो है और मेहरगढ़। ये कोल दहवा दे दिया है लेकिन एक्चुअली में कोल्डी हवा होता है, कोलड हवा होता है और मेहरगढ़ होता है। इसका सोर्स बता देता हूँ मैं आपको। इतिहास का आप घटना चक्र का बुक देखोगे तो उसमें सेम क्वेश्चन पूछा गया है, आप जाके खोद लीजिएगा, ठीक है, सेम क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा वैदिक संस्कृति के के संबंध में सत्य है? तो जो सत्य है उसे बताना है फ्रेंड। तो वैदिक सभ्यता सीधी और सरल थी, ये सरल ये सत्य नहीं है फ्रेंड्स। उसके बाद वैदिक सभ्यता में क्या था, महिला सशक्तिकरण को महत्व दिया गया था। मैं आपको बता दूं यहाँ पूरा वैदिक सभ्यता पूछा गया है, तो उत्तर वैदिक काल में क्या है, महिला को सशक्तिकरण तो दिया गया था, लेकिन सॉरी ऋग वैदिक काल में, लेकिन उत्तर वैदिक काल में क्या हो गई, इनकी स्थिति गिरते गई थी। तो यहाँ पूरा वैदिक काल के बारे में पूछा है, ये ध्यान रखिएगा। वैदिक संस्कृति एकेश्वरवाद पर आधारित थी, नहीं फ्रेंड, एकेश्वरवाद पर आधारित नहीं थी, ये बहुत सारी देवताओं को मान्यता थी उस समय, ठीक है। तो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, वैदिक संस्कृति में यज्ञों को महत्व दिया गया था, ये बिल्कुल सही है। क्या किया गया था, यज्ञों को महत्व दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा मिलाव नहीं है? तो कौन सा मिलाव सही नहीं है बताना है। तो देखिए कलिंग का ना जांगड़ दिया है, ये कलिंग का सही नहीं है, क्योंकि कलिंग उस समय राजधानी क्या थी, तो कलिंग की राजधानी तोसली थी। क्या थी? कलिंग की राजधानी तोसली थी। और उत्तर पक्ष का तक्षशिला, दक्षिणा पक्ष का सुवर्णागिरी और अवंतरीत का क्या हो गया, उज्जैन हो गया। यहाँ अवंतिका है वो अवंतरित लिख गया है, उज्जैन हो गया। मैं एक चीज़ बार बता दूं, क्वेश्चन बार बार रिपीट करता है, क्वेश्चन का लेवल बहुत अच्छा था, बहुत हार्ड पूछा था फ्रेंड, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ इस पेपर को जरूर देखिएगा। इससे रिलेटेड हार्ड हार्ड क्वेश्चन को जो रिपीट करता है वो आगे के एग्जाम में रिपीट कर सकता है, बहुत चांस है रिपीट करने का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से शिलालेख में अशोक ने स्वयं को अशोक राजा संबोधित किया था? तो अशोक ने स्वयं को कौन सा अशोक राजा संबोधित किया था? तो मैं बता दूं, कर्नाटक के मास्की के छोटा लेख में क्या है, अशोक ने स्वयं को अशोक राजा उल्लेखित किया था। क्या है, अशोक ने स्वयं को अशोक राजा उल्लेखित किया था। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं कि कश्मीर का कौन सा सूफी सिलसिला मध्यकालीन समय में ज़्यादा लोकप्रिय था, जिस पर सेवाइट भक्ति परंपरा स्थापित थी? तो ये कौन था, ऋषि ऋषि था, ऋषि सिलसिला संबंधित था। इसका भी सोर्स विकीपीडिया है फ्रेंड्स। क्या है, विकीपीडिया। आप बुक में देखोगे तो ये क्वेश्चन नहीं मिलेगा आपको। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अकबर की राजपूत नीति के संबंध में असत्य है? तो अकबर की राजपूत नीति के संबंध में कौन सा असत्य है बता रहा हूँ मैं। तो ये क्या है कि इसमें दिया है राजपूतों को कुछ हद तक के मुसलमानों की तुलना में छोटे पदों पर नियुक्त किया गया था। ये असत्य है फ्रेंड, क्योंकि क्या है, राजपूतों को उच्च पदों पर भी उस समय नियुक्त किया गया था। जैसे सैन्य पद में सेनापति जैसे उच्च पद दिए जाते थे। जैसे आप एग्जाम्पल इसका मैं बता देता हूँ, आप इसमें ऑब्जेक्शन करेंगे तो हल्दी घाटी का युद्ध देख लीजिएगा। हल्दी घाटी के युद्ध में क्या थे, सेनापति कौन थे? तो हल्दी घाटी के युद्ध में सेनापति कौन थे? तो मान सिंह जो थे वो सेनापति थे। तो इसी तरह क्या बोलते हैं, इसका आंसर आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो राजपूतों को प्रशासनिक मुखिया मुगल प्रांतों के में बनाया जाता था, ये भी बिल्कुल सही है। राजपूतों को मुसलमानों के समकक्ष सैनिक तथा प्रशासनिक क्षेत्रों में माना जाता था, बिल्कुल सही है। और राजपूतों को सैनिक तथा प्रशासनिक पद साम्राज्य में दिया जाता था, ये भी बिल्कुल सही है। तो अब अपन अगला क्वेश्चन देखते हैं।
एटाल के संबंध में कौन सा कथन सही है? यह क्वेश्चन मैं बहुत खोजने के बाद फ्रेंड मेरे को नहीं मिला है, लेकिन इसका मैं बता रहा हूँ, इस इस क्वेश्चन के बारे में व्यापम क्या आंसर लेता है मैं नहीं बोल सकता इस क्वेश्चन के बारे में, लेकिन इसमें जितना खोदा हूँ तो मैं बता रहा हूँ घोड़े के नाल के आकार का तो वो भित्ति दिख रहा था, ठीक है, प्रवाल भित्ति है ये, एटाल जो है प्रवाल भित्ति है, वो घोड़े के नाल के आकार की ऐसे करके दिख रही थी चित्र में। अगर आप विकीपीडिया में जाकर देखेंगे तो चित्र बताएगा, लेकिन लाल सागर और चीन सागर के बारे में बताया गया है, ऑस्ट्रेलिया सागर के बारे में बिल्कुल नहीं बताया गया है। तो इसका आंसर मैं नहीं बोल सकता फ्रेंड, लेकिन हो सकता है इसका आंसर अगर गेसिंग किया जाए तो एक दो हो सकता है, लेकिन इसकी पुष्टि मेरे द्वारा नहीं की जा सकती, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत स्थित है, तो भारत क्या है, आठ अंश चार कला उत्तर से सैंतीस अंश छः कला उत्तर में स्थित है। इसका सोर्स मैं बता देता हूँ, लूसेंट की बुक के सुरुचि में भूगोल में दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कथन पर विचार कीजिए। तो देखिए ये तो बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन दिया था, इसमें इतना घुमाया था क्वेश्चन को कि मैं क्या बताऊँ। देखिए अल अलमत्ती बांध कावेरी नदी पर है, तो अलमत्ती बांध जो है ना वो कावेरी नदी पर नहीं है फ्रेंड, वो कृष्णा नदी पे है। कहाँ है वो? कृष्णा नदी पे है। और वो कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। इसकी स्थापना 2005 ईस्वी में की गई थी। तो कहाँ स्थित है? कर्नाटक में स्थित है और इसकी स्थापना 2005 ईस्वी में की गई थी। उसके बाद मेतुर बांध जो है कृष्णा नदी पर बना है, तो मेतुर बांध जो है कृष्णा नदी पर नहीं, वो कावेरी नदी पर बना है। तो देखिए यहाँ पर उल्टा उल्टा कर दिया दोनों। तो अलमत्ती बांध जो है वो कृष्णा नदी पर बना है, जबकि बेतुर बांध जो है कावेरी नदी पर बना है। मेतुर बांध कावेरी नदी पर तमिलनाडु में बना है। कहाँ है? तमिलनाडु में। इसका सही आंसर होगा गांधी सागर चंबल नदी पर बना है। गांधी सागर कहाँ है? चंबल नदी पर बना है। और इसकी स्थापना जो है सात मार्च सात मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी के की गई थी। कहाँ है? सात मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी के की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जून से सितंबर माह में दक्षिण पश्चिम मानसून में अधिक वर्षा नहीं होता? तो मैं आपको बता दूं जो जम्मू कश्मीर में क्या है, अधिक वर्षा नहीं होता। किसमें? जम्मू कश्मीर में। इसका सोर्स भी कौन सा? विकीपीडिया। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं कि सही युग में बनाइए, तो इसमें सही युग में बनाना है, तो चलिए सही युग में बना देते हैं हम लोग। हाँ, तो पीली क्रांति सबसे पहले अपन देखते हैं। तो पीली क्रांति मतलब देखिए यहाँ पर इसको ऐसे कर सकते हैं आप लोग, हरित क्रांति जो तो क्या था वो खाद्यान्न यानी कृषि से उत्पादन से संबंधित था। नीली क्रांति क्या है, मत्स्यकालीन से संबंधित था। और पीली क्रांति तिलहन से, और भूरी क्रांति ऊन उत्पादन। भूरी क्रांति क्या था, ऊन उत्पादन। तो इसका इसका सही आंसर क्या होगा फ्रेंड? तो इसका सही आंसर होगा पहला वाला। इसका सही आंसर क्या होगा? पहला। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की आयु के विषय में कोई प्रश्न उपस्थित होता है तो इसका निर्णय कौन करेगा? तो इसका निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर राष्ट्रपति करेगा। ये भी मैं आपको बता देता हूँ, आप लक्ष्मीकांत की बुक जाके देखिएगा संविधान की, उसमें आपको मिल जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में फुट लूज लेबर का प्रत्यय देने किसे जाना जाता है? तो जॉन में ब्रेमर को जाना जाता है। किसे? जॉन ब्रेमर को जाना जाता है। और ये कौन सा है? ये भी विकिपीडिया से मिला है मेरे को। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय इतिहास का स्रोत है? तो मैं नहीं है बता रहा हूँ। तो लोक साहित्य भारतीय स्रोत का भारतीय इतिहास का स्रोत नहीं है, क्योंकि लोक साहित्य जो है वो क्या होता है, लोक साहित्य बता दूं वो केवल एक एरिया तक के सीमित रहता है, ठीक है। तो पुरातात्विक स्थल, इमारतें और साहित्य, पुरातात्विक स्थल, इमारतें और साहित्य है। निम्नलिखित में से कौन सा जिला छत्तीसगढ़ राज्य के सीमावर्ती जिला नहीं है? तो सरगुजा जिला जो है वो छत्तीसगढ़ राज्य का सीमावर्ती जिला नहीं है, जबकि कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर लगते हैं, ठीक है। कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर लगते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में महिला साक्षरता का प्रतिशत है, तो छत्तीसगढ़ में महिला साक्षरता का प्रतिशत साठ दशमलव चौबीस है, यानी साठ दशमलव चौबीस है। सिरगिट्टी औद्योगिक केंद्र का विकास का प्रमुख कारण है, तो इसका क्या है? रासायनिक उद्योगों का विकास। क्या है? रासायनिक उद्योगों का विकास। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरिराम पटेल की बुक में मिल जाएगा आपको। छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट का सर्वाधिक निक्षेपक होता है, तो फुटका पहाड़ कोरबा में होता है, ये भी हरिराम के पटेल के बुक में दिया है। बॉक्साइट का सर्वाधिक निक्षेप कहाँ होता है? फुटका पहाड़ में होता है। भैंसा दरहा अभ्यारण्य संबंधित नहीं है, तो देखिए इंद्रावती जो है ना वो बीजापुर में है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? इंद्रावती होगा। जबकि मगरमच्छ का नैसर्गिक अभ्यारण्य ये तो है कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है तथा कोटा हैदराबाद, कोंटा हैदराबाद मार्ग पर स्थित है, तो ये तीनों सही होगा। अब इसमें देखते हैं हड़प्पा और उसके स्थलों के बारे में देखते हैं फ्रेंड। तो चलिए इसमें देखते हैं हड़प्पा। तो हड़प्पा कहाँ है? तो मैं आपको बता दूं जो है हड़प्पा कहाँ स्थित है, तो हड़प्पा जो है, हड़प्पा का क्या होगा? तो हड़प्पा का होगा बक्सों में, बक्सों में समाधान। हड़प्पा का क्या होगा? बक्सों में समाधान होगा। उसके बाद लोथल का क्या होगा? दोहरा समाधान होगा। लोथल का क्या होगा? लोथल का होगा दोहरा समाधान होगा। उसके बाद कालीबंगन में, तो कालीबंगन का क्या होगा? तो कल का, कालीबंगन का कालीबंगन का होगा ईंटों से बना हुआ कक्ष। तो आप लूसेंट में एक चीज को देख सकते हो, उससे का आपका आंसर पूरा मिल जाएगा। तो कालीबंगन, ठीक है। उसके बाद सुटकोडा क्या होगा? तो सुटकोडा जो होगा वह होगा बर्तनों में समाधान। सुटकोडा क्या होगा? बर्तनों में समाधान, ठीक है। तो इसका आंसर होगा सी, इसका आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, निम्नलिखित में से ये क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ फ्रेंड्स, मेरे से रिपीट हो गया, चलिए अगला देखते हैं। व्यापारिक हवाएं निम्न में से किस अक्षांश से भूमध्य रेखा की ओर प्रवाहित होती है? तो तीस अंश उत्तरी अक्षांश से तीस अंश दक्षिणी अक्षांश। तो ये क्वेश्चन भी है लूसेंट में आपको सेम टू सेम मिल जाएगा। इसीलिए मैं बोलता हूँ फ्रेंड्स कि लूसेंट की बुक को पढ़िए करके, क्योंकि लूसेंट की बुक में अधिकतर क्वेश्चन पूछता है। नदी द्वारा अपवर्धन क्रिया के फलस्वरूप निर्मित मैदान को क्या कहते हैं? नदी द्वारा अपवर्धन क्रिया के फलस्वरूप निर्मित मैदान को क्या कहते हैं? तो इसका बता दूँ, पेनी प्लान कहते हैं। क्या कहते हैं? पेनी प्लान कहते हैं। आपका सब कोई ऑब्जेक्शन करेंगे तो पूरा का बता देता हूँ फ्रेंड मैं। इसका पेनी प्लान होगा क्या है? नदियों द्वारा अपवर्धन के। और पेडी प्लान क्या होगा? पर्वतों के, पर्वतों के अपवर्धन नदी बहाव से जो होता है ना, तो उसका क्या होगा, पेडी प्लान होगा। और कास्ट मैदान जो है चूना पत्थर से संबंधित है, और लोअस का जो मैदान है रेगिस्तान और बालू से संबंधित है, रेगिस्तान और बालू से। तो मैंने चारों को बता दिया है। आरंग का जैन मंदिर क्या है, भांडल देव मंदिर है, भांडल देव है, यहाँ भांड देव लिखा है, भांडल देवल, तो ये ठीक है। इस राज्य में केशकाल घाटी में स्थित सती मंदिर का अन्य नाम क्या है, तो तेली मंदिर है। केशकाल में स्थित सती मंदिर का अन्य नाम क्या है, तेली मंदिर है। महानदी के उद्गम स्थल पर होने वाले माघ पूर्णिमा का मेला किस ऋषि के नाम से जाना जाता है, तो रिंगी ऋषि के नाम से। किसे, रिंगी ऋषि के। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। तो ये भी क्वेश्चन बता देता हूँ, बहुत ही टफ क्वेश्चन था फ्रेंड्स ये भी, क्योंकि ऑप्शन सेम सेम दिए हैं इसलिए। तो मैं आपको बता दूं कि रायपुर राजनीतिक सम्मेलन क्या है, 17 मार्च 1920 ईस्वी के हुआ था सहयोग आंदोलन के समय में। इसको अगर आप देख लेते तो पहला का तीसरा करके तो बाकी आपको आंसर मिल जाता। तो इसका आंसर होगा ए। मैं आपको बता दूं कि यह पुस्तक का सोर्स है हरिराम पटेल। कौन सा, हरिराम पटेल। तो सबका बता देते हैं, चलिए टोटल पूरा, ठीक है, सब अपन बता देते हैं। तो रायपुर का राजनीतिक परिसर 17 मार्च 1920 ईस्वी के हुआ था। बिलासपुर में रोलेट एक्ट का विरोध कब हुआ था, तो 20 मार्च 1920 ईस्वी के, 20 मार्च 1920 ईस्वी के बिलासपुर में रोलेट एक्ट का विरोध हुआ था। राजनांदगांव में प्रथम मजदूर है 1920 ईस्वी में हुआ था अप्रैल में। और कंडेल नहर सत्याग्रह जो है सितंबर 1920 ईस्वी में हुआ था। कंडेल नहर सत्याग्रह सितंबर 1920 ईस्वी में हुआ था। तो इसका आंसर क्या होगा, ये हो जाएगा। चलिए अब अगला का देखते हैं क्वेश्चन में। तो आर्यभट्ट, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, आप हो सकता है इस क्वेश्चन में भी ऑब्जेक्शन करें, लेकिन मैं आपको सोर्स भी बता दूंगा। आर्यभट्ट, आर्यभट्ट किसकी, आर्यभट्ट ने किसकी रचना की थी, तो सूर्य सिद्धांतम की। आर्यभट्ट ने किसकी रचना की थी, तो आर्यभट्ट ने सूर्य सिद्धांतम की रचना की थी। लेकिन आप गूगल में जब खोजोगे फ्रेंड तो इसका आंसर क्या है, उसमें सूर्य सिद्धांत का वराहमिहिर बता रहा है। सूर्य सिद्धांत का क्या है, वराहमिहिर बता रहा है। लेकिन गूगल से ज़्यादा ऑथेंटिक अपन लूसेंट को मानेंगे, क्योंकि लूसेंट एनसीईआरटी फॉलो करता है, ठीक है। तो आर्यभट्ट की रचना किसने की थी, सूर्य सिद्धांत ने की थी। उसके बाद बता देता हूँ ब्रह्मगुप्त जो था वह ब्रह्मगुप्त क्या था, खंड क्या है, खंड खांडाई से संबंधित था। उसके बाद वराहमिहिर ने बृहद संहिता की रचना की थी। वराहमिहिर ने क्या बृहद संहिता की रचना की थी। और भास्कर ने, भास्कर ने किसकी रचना की थी, तो भास्कर ने सिद्धांत शिरोमणि की रचना की थी। और उसके बाद, उसके बाद आपको बता दूं कि जो पेला काव्य है वो खंड काव्य की रचना की थी। पेला काव्य ने क्या की थी, और मैं खंड काव्य बोलता हूँ, सॉरी फ्रेंड्स, ये की थी हस्त आयुर्वेद की। पेला काव्य ने क्या की थी, हस्त आयुर्वेद की रचना की थी। क्या, हस्त आयुर्वेद की रचना की थी, ठीक है। तो ये सही हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गुप्त काल के किस ग्रंथ में गुप्तों की राजनीतिक एवं प्रशासन का सुंदर विवरण मिलता है, तो विशाखादत्त कृत देवी चंद्रगुप्तम में, ठीक है, विशाखादत्त कृत देवी चंद्रगुप्तम में मिलता है फ्रेंड्स। इसका भी सोर्स क्या है, मैं बहुत खोजने के बाद भी बुक में ये क्वेश्चन नहीं मिला, तो इसके बाद मैंने इसका क्वेश्चन जो विकीपीडिया से लिया था, ठीक है, विकीपीडिया से। ब्रह्मपुत्र नदी घाटी कुछ बिहार क्षेत्र में मध्यकाल में कौन सा भक्ति विद्वान था? तो देखिए इस क्वेश्चन का भी मैं कंफर्म नहीं बोल सकता फ्रेंड। इन तीनों को देखा हूँ तो इन तीनों क्या थे, इन तीनों का अलग अलग क्षेत्र बताया गया था। इनका असम क्षेत्र बताया गया था, लेकिन उसके बाद बिहार के भी, भी क्षेत्र में बताया गया था। तो हो सकता है इसका आंसर शंकर दे, देव हो सकता है, लेकिन इसकी पुष्टि नहीं करता मैं आंसर की। अब व्यापम क्या लेता है देखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। कृष्ण भक्ति शाखा के संत कौन कौन थे? तो कृष्ण भक्ति शाखा के संत थे सूर सूरदास और मीराबाई। कौन थे? सूरदास और मीराबाई थे, ठीक है, सूरदास और मीराबाई थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अब बाकी दोनों का भी बता देता हूँ। तुलसीदास तो आप जान रहे हो राम भक्त थे, और कबीरदास जो थे वो किसी के भक्त नहीं थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। तो इसमें एक चीज़ याद रखिएगा, अगर शेख मोइनुद्दीन चिश्ती का चिश्ती संप्रदाय से मिला देते तो पूरा आपका सही हो जाता। तो दो का एक यानी दो का एक, देखो पहला वाला आंसर सही हो जाता है, पहला वाला आंसर सही हो जाता है। तब भी मैं आपको बता देता हूँ, इसमें सबको बता देता हूँ। तो पहले शेख बहाउद्दीन जकारिया, शेख बहाउद्दीन जकारिया क्या थे? सुरहावादी थे। ये भी लूसेंट की बुक में आपको मिल जाएगा, ठीक है। आप सूफी संत वाले चैप्टर में देख लीजिएगा, है तो <clears throat> धार्मिक आंदोलन वाले चैप्टर में मिल जाएगा। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती चिश्ती संप्रदाय के थे। उसके बाद अब्दुल कादिर जिलानी जो है कादरी संप्रदाय के थे, और शेख अब्दुल्ला सत्तारी सत्तारी संप्रदाय के थे। शेख अब्दुल्ला सत्तारी जो है सत्तारी संप्रदाय के थे। तो मेरा वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी क्या है आंसर मिला सके। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद फ्रेंड्स।